हलो फ्रेंड्स, आप रोटर पंकच, देखें जैसा कि आप सभी लोग जानते कि आजकल कोरोना का जो इंफेक्शन है काफी तेजी से हमारे देश के अंदर फैल रहा है और मुझे रोज काफी सारे लोगों के फोन आते हैं कि सर हम फोन कंसल्टेशन के लिए फिजीशियन को फोन करते हैं तो उसके लिए भी एक एक दिन की वेटिंग चल रही है और जहां तक बेड और ऑक्षिजन का सवाल है तो वो तॉट आप जानते हैं उनकी कितनी भारी कमी ह हमारे देश के अंदर पूरा health infrastructure एक तरीके से बोलें तो चर्मरा गया है तो इस वीडियो में हम लोग आज यह देखेंगे कि जिनको भी कोरोना का infection हुआ है उनकी treatment में कुछ important बाते हैं जो उन मरीजों को ध्यान रखनी चाहिए और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको consult जरूर कर लें अपनी मर्जी से कोई भी दवाई ना लें तो देखेंगे सबसे important चीज़ आपको कि आपको यह पता होना चाहिए कि आपको जब infection हुआ तो जो पहला symptom आया था जो पहला लक्षन आया था बिमारी का वो दिन कौन सा था वो date आपको अच्छे से याद करनी है for example जैसे एक इनसान को एक तारिक को fever आया बट अक्सर होता क्या है कि मरीज जब हमारे पास आते हैं तो बोलते हैं कि सर मुझे जो पहला fever आया है वो चार तारिक को आया है वो हमें ये बताते ही नहीं कि उसको तीन दिन से headache था तो यहाँ पे जो उसका पहला day है वो तो एक ना कि चार तारिक क्योंकि उस उस पेशेंट को एक तारिक से ही headache शुरू हो गया था तो यहाँ पे आपको पहला जो दिन है ना वो symptom का जो लक्षन जिस दिन पहला लक्षन आया था वो बहुत ज़रूरी है क्योंकि कोरोना के treatment में days का बहुत बड़ा खेल है हो कह रहा है कि यह जो नया वाइरस है ना इसके लिए एक से तीन दिन और तीन से पाँच दिन यह बहुत important है क्योंकि एक से तीन दिन में करता है बॉड़ी के अंदर systemic inflammation मतलब कि आपकी बॉड़ी के अंदर एक inflammation शुरू हो जाएगी और तीन से पाँच दिन में पाँच दिन के आसपास य बड़ा कारण है और जो पेशन्ट के फैंपड़े खराब होते हैं उसके लिए भी यही में responsible चीज़ है तो इसमें अगर आप डे डॉक्टर को अच्छे से बताएंगे तो उनके लिए आसान हो जाता है समझ पाना कि कब क्या treatment शुरू करना है तो वो कम investigations में भी आपका treatment कर देते हैं तो होता क्या है कि actually आज कल मुझे तो इतने phone आया है कि अब तो sir CRP जो test है जो पहले इतने आसानी से हो जा रहा था उसके भी chemicals की कमी आने लगी है और वो भी एक एक दो दो दिन के बाद हो रहा है क्योंकि इतनी जादा तादात में infection हो है ना कि हमारे जो resources है वो कम को रहा है तो आपको तुरंत ना अपने doctor से consult करना है किसी भी तरीके से किसी भी डॉक्टर से जो qualified है या फिर पास में जो कोविड हॉस्पिटल की इमर्जंसी आप जाके वहां पर आपको डॉक्टर मिल जाएंगे उनसे उनसे आप consult कर सकते हैं अब कुछ चीज़े हैं shortness of breathe मतलब कि सांस लेने में दिक्कत होती है इंसान को तो ये तो बहुत ही आसानी से इंसान समझ जाता है कि आज मुझे सांस लेने में दिक्कत हो रही है fatigue ये एक important है कभी-कभी लोगों को थकान होती है और वो इसको ignore करते हैं जबकि ये disease का पहला symptom होता है तो ये बात आपको याद रखनी है एक और common चीज़ है एक होता है कि शरीर में लोग बोलते हैं जिसको हम लोग body act बोलते हैं तो अगर आपकी muscles में दर्द है या शरीर में शुरू हुआ नेक्स नेक्स आपका loss of taste and smell sensation ये भी बहुत important है उसके बाद sore throat हो सकता है उसके बाद आपकी जो runny nose हो सकती है मतलब जिसको आप जुखाम बोलते हैं नाक से पानी निकलना फिर उससे उल्टी आना या उल्टी के जैसा feeling होना वो भी important है और डाइरिया डाइरि को हम लोग सबसे पहले यही समझेंगे कि उसको कोविड हुआ है अगर उसकी कोविड की रिपोर्ट निगेटिव आती है फिर दूसरी चीज़ है पर कोविड ही मान के चलना है आज की तारीख में तो देखिए सबसे important चीज क्या है कि कुछ ऐसे test हैं जो कि बहुत important होते हैं initial days में उसमें हम लोग even मैं नहीं सारे doctor C इस बास से agree करते हैं कि जो CRP जो एक test है यह काफी important test है क्योंकि देखे और आजकल हम लोग क्या करते हैं कि जैसे ही patient हमको बोलता है ना symptom आया हम उसका day 1, day 2 और day 3 पे लगातार CRP कराते हैं daily CRP का हम लोग कराते हैं test even हम उसके बाद अगर patient ठीक नहीं होता तो बाद में भी CRP कराते हैं खास तोर से जब तक CRP 10 से कम ना हो जाए अगर CRP 10 से कम है तो डरने की बाद थोड़ी कम है ऐसे तो normal value less than 5 होती है पर इस तो लगा 10 से कम है तो उतना दिक्कत नहीं होती बड़ अगर CRP की value 10 से अगर जादा है फिर तो बिलकुल हमें देखना पड़ता है कि इस patient को कैसे treat किया जाए क्योंकि हर चीज का एक criteria है उसके बाद एक एक और important test है CBC CBC भी बहुत important test है इसमें आपके platelet जो platelet count है वो पता लग जाता है इसमें आपका complete blood count जिसको TLC बोलते है वो मालुम हो जाता है अगर TLC raised है तो हो सकता है इवन COVID के patient में देखा जा रहा है कि total count जो TLC count है आपका वो ऐसे भी थोड़ा raised आ ही रहा है उसके बाद आपका random blood sugar, blood sugar बहुत important है क्योंकि COVID के infection में देखा जा रहा है कि जो आपकी blood जो शुगर है वो बढ़ ही जा रही है काफी patient के और कुछ तो पहले से ही diabetic होते हैं मैं त तो आपको RT-PCR test के लिए wait नहीं करना है अपने doctor से मिलना है वो आपका CRP test सबसे पहले करवाएंगे CBC और RBS और RT-PCR test बेच दिया जाएगा बट उसके अगर RT-PCR test लेट आता है तो उसमें आपका treatment delay नहीं किया जाएगा मैं एक ऐसे patient को जानता हूँ उन्होंने मुझे phone किया था मैंने उनको बोला कि आप अभी ही क्योंकि उनका CRP थोड़ा सा मैं उनसे बोला था आप CRP test करा लो बटो कराने को तेयार नहीं थे उन्होंने बोला कि हमारी पहले RT-PCR की जो report आ जाएगी तब हम देखेंगे उनको day one से ही हमारी बात मान लेते तो शायद उनके साथ यह नौबत नहीं आती तो CRP जो है आज के time में एक single सबसे important test है जो की help करता है treatment को start करने में तो इसलिए मेरी सबसे request है कि वो लोग wait ना करें RT-PCR के test के result के लिए या HRCT के लिए जल्दी अपने doctor के पास जाके उनसे consult करें कोविट का treatment शुरू करा लें और एक बात और बता देना चाहूंगा कि जो CRP test है वो दो तरीके सो होता है एक तो होता है quantitative और एक होता है qualitative तो हमें जो CRP जो चाहिए खासतोर से मेरा experience है और वाकी काफी सारे doctor मानते हैं कि जो quantitative जो CRP होता है उसकी reading आती है milligram पर लिटर के है हमें ची होता है quantitative जिसमें की value numbers में आती है like 8 milligram पर लिटर तो इसलिए हम देखते हैं कि अगर किसी का 10 से जादा है तो उसको मैं थोड़ा सा serious मानता हूं हाला कि CRP का एक basic criteria है वो लोग आप लोग के मतलब वो doctors के लिए जादा important है बट आप लोग ये मान के चलिए कि हमें CRP करनी है किस चीज की vitals की अब हमारे काफी सारे viewers को नहीं पता होगा कि vitals क्या होते तो vitals का मतलब होता है medical science में के आपको जो basic जो parameters है वो patient की note करने है जैसे कि आज कल मैं बोलू vital का मतलब तो spo2 हो गया जिसको आप pulse oximeter से measure करते हैं उसके बाद हो गया आपका temperature इसको thermometer से आप सब के पास होता है फिर respiratory rate respiratory rate अगर किसी को देखना नहीं आता तो मेरे चैनल पर जाके covid series करके playlist है इसके सारे वीडियो देख लीजिए आपको समझ में आ जाएगा अभी मैं बता देता हूँ जैसे किसी patient की chest है chest के पास में आप अपना mobile phone या घड़ी रख लीजिए और देख इसी patient को suspected covid है और उसकी respiratory rate 24 से जादा है फिर तो वो बहुत ही एक alarming sign होता है तो respiratory rate भी आपको measure करनी है फिर blood pressure blood pressure का instrument अगर नहीं है जो आपका जो आता है तो उसको market से खरीद दीजिए उसके बाद pulse rate पल्स रेट आप ऐसे भी नाप सकते हैं और वाकी जो SPO2 का जो pulse oximeter होता है उसमें भी दिखाई देती है और उसके बाद आता है urine output अब आप बोलेंगे sir हम urine output कैसे नापेंगे तो दे कि मुझे लग रहा है कि urine कम आ रहा है क्योंकि urine कम आना भी एक alarming sign है उसके बाद सबसे important चीज है कि आज कल जो doctors है या बहुत साही डॉक्टर टेलीफोनिक consultation कर रहे हैं मतलब कि phone पे तो हम लोग उनको WhatsApp पे अपना data भीजते हैं तो देखे डॉक्टर को अगर आप अच्छे से data send करेंगे ना proper way में तो उसको बहुत आसान हो जाता है treat करना जैसे मुझे बहुत सारे patient अपना data भीजते हैं तो वो क्या करते हैं report पहले report भीज देंगे सारी उसके बाद मैं उनसे पूछूँगा भी मुझे vital तो दे दो फिर vital भी देंगे तो एक-एक करके तो वो गलत होत है और वाइटल के नीचे फिर अपनी जो ब्लड रिपोर्ट से वो भीजिए तो यह ना doctor को काम करना बहुत आसान हो जाएगा मैं अपना experience बताता हूं आजकर इतना patient load है कि time मिलता ही नहीं और उसमें बिगर patient इस तरीके से data भीज़ेगा तो और time खराब होता है हम लोग के CRP काफी time कराते है एक सर डेली तीन चार दिन तो तो जब भी है तो हर date का एक table बना लिजे हर date का CRP कितना आया उसको लिखते जाए तो एक साथ doctor को ना उसको जज़ करना आसान हो जाता है कि भी कल का इतना था आज का इतना है अब patient क्या होता है अपनी एक report भेज देगा उस इतने सारे treatment को mix मत कीजिए बहुत सारी दवाईयों के side effect होते हैं तो अगर आपको इन सब treatment को mix करना भी है तो आप अपने डॉक्टर से प्लीज सरहा लेके ही कीजिएगा अपने से ऐसा नहों कि आप एलोपेथिक का treatment ले रहे हैं और अपने से या अपने patient को कुछ और important चीज क्या है कि जब आप किसी doctor से treatment ले रहे हैं तो उस पर please trust कीजिए 10 जगे 10 तरगी के doctors को phone करके आप ना तो खुद panic हुई है ना दूसरे को कीजिए क्योंकि आज कल मैं देख रहा है आज कल मैं देख रहा हूं कि लोग ना panic बहुत हो जा रहे हैं एक मेरे जानने वा राइफ थी उनको वो भी कोविड पॉजिटिव हो गई इस सब चक्कर में doctor मलब different hospital में भागते भागते तो मैं आप से बोलूँगा कि please doctor से पहले phone पर सलहा लीजिए या फिर OPD में जाके लीजिए और panic नहीं करना है थोड़ा relax रहना है जब doctor बोलेंगे तब ही hospital में admit होना ह और एक चीज और important मैं देख रहा हूं कि आजकल जैसे ही लोग कुछ लोग जो पूरी तरीके से improve हो जाते हैं ठीक हो जाते हैं खुद से ही दवाईयां छोड़ देते हैं मैं ऐसे 2-3 लोग को जानता हूं तो खुद से दवाई नहीं छोड़नी है without doctor के consultation के without doctor से consult के दवाई नहीं छोड़नी है इसमें important दवाई में देख रहा हूं कि हमारे एक patient थे वो 6-7 दिन से steroid ले रहे थे और उन्होंने steroid को अचानक से बिना doctor से पूछे stop कर दिया अब देखे steroid जो है न सबसे पहले आपको पता होना चीए कि आप अपनी दवाई चेक कीजेगा दवाई के पीछे जो rapper होता है उस पर दवाई का chemical name लिखा होता है तो जो steroid आज कल हम दे रहे हैं उसमें या तो dexamethasone होता है या methylprednisolone होता है तो यह जो steroids है न इनको abruptly बंद नहीं किया जाता है अचानक से इनको doctor की सला में धीरे धीरे इनका dose कम किया जाता है for example जैसे अभी मैं किस पेशेंट को 6 mg dexamethasone दे रहा हूँ तो मैं उसको फिर next जब मुझे बंद करना होगा तो मैं उसको 4-5 दिन तक 4 mg दूँगा फिर उसके फिर 4-5 दिन बाद उसको 2 mg दूँगा तब बंद करूँगा तो यह dexamethasone को या methylprednisolone जिनको steroid बोलते हैं उनको बंद करने का एक special तरीका होता है जो की केवल डॉक्टर के supervision में होना चाहिए तो इसको प्लीज आप लोग अपने से ना करें और लास्ट में मेरी आपसे request है कि always always remember prevention is always better than cure आज कर इतनी दिक्कत है सबसे best तरीका है कि आप covid का जो infection है उसको होने ही मत दो अगर आप covid के infection को होने दोगे तो सिरीज में प्लीज उनको देख लिजिए और डबल मास्क यूज कीजिए और डबल मास्क में भी आपका जो अंदर का मास्क है वो ट्राइ कीजिए N95 मास्क होना चाहिए क्योंकि कपड़े के मास्क वायरस को उतना नहीं रोक पाते हैं और आपको प्लास्टिक की face shield यूज क करनी है और social distancing का पूरा पालन करना है तो इस वीडियो को यहीं पर खतम करते हैं thanks watching my video